गाइज आपके सामने कुछ idioms और phrases हैं जैसे be an effort, for good, full steam ahead, here and now, in a nutshell, go to the mat, it's been ages since, piece of cake. तो यस गाइज, आज के इस वीडियो में मैं इसी तरह की कुछ phrases और idioms के बारे में बात करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हमारी पहली एक इडियम है बी एन एफर्ट। इसका मतलब होता है कि कुछ करने के लिए कुछ बहुत ज़्यादा कठिन होना या फिर बहुत ज़्यादा बोरिंग होना या फिर बहुत ज़्यादा थका देने वाला होना। For example, it's really sometimes an effort to get up early in the morning. इसका मतलब यह है कि कभी-कभी सुबह जल्दी उठना सच में बहुत ज़्यादा कठिन काम होता है। नेक्स्ट एक फ्रेज है फॉर गुड। इसका मतलब होता है कि कुछ है जो हमेशा के लिए है, परमानेंट है, हमेशा के लिए टिके रहने वाला है। For example, after getting to know her husband has an affair with another lady, she decided to leave him for good. इसका मतलब यह है कि जब उसे ये पता चला, उसको पता चलने के बाद कि उसका जो पति है वो किसी दूसरी लड़की के साथ अफेयर में है, तो ये पता लगने के बाद उसने डिसाइड किया कि उसको मतलब अपने पति को हमेशा के लिए छोड़ देगी। नेक्स्ट हमारी एक फ्रेज़ है it's no use of doing something. मतलब कुछ करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, मतलब वो फालतू का है, मतलब बेकार है। It's no use of going to gym if you don't take healthy diet. मतलब अगर तुम अच्छा स्वस्थ खाना नहीं खाते हो तो तुम्हारा जिम जाने का कोई भी फ़ायदा नहीं है या फिर तुम्हारा जिम जाना बेकार है। फुल स्टीम अहेड एक फ्रेज़ होती है। इसका मतलब होता है कि अपने लक्ष्य की ओर लगातार मेहनत करना जारी रखना, उसको बीच में मत छोड़ना या फिर पूरी एनर्जी के साथ या फिर पूरी ताकत के साथ काम करना जारी रखना। For example, this film is set to go full steam ahead. मतलब ये फिल्म बहुत ज़्यादा आगे जाने के लिए पूरे ज़ोरों शोरों से या फिर पूरी ताकत से या फिर पूरी एनर्जी से तैयार है आगे जाने के लिए। Here and now, इसका मतलब होता है कि बिल्कुल अभी प्रेजेंट का पल बोल सकते हो या फिर वर्तमान का पल बोल सकते हो। You can drop me my home here and now. मतलब क्या तुम मुझे मेरे घर पर अभी छोड़ सकते हो, मतलब बिल्कुल अभी क्या तुम मुझे अब मेरे घर पर छोड़ सकते हो। इन अ नट शेल, इसका मतलब होता है कि कुछ संक्षेप में, मतलब कम शब्दों में, ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर नहीं। For example, can you tell me in a nutshell what went wrong. मतलब क्या गड़बड़ हो गई या फिर क्या गलत हो गया, क्या बुरा हो गया, क्या आप मुझे संक्षेप में बता सकते हो या फिर क्या आप मुझे कम शब्दों में बता सकते हो। जस्ट do it, ये एक फ्रेज़ होती है। इसको हम किसी को मोटिवेट करने के लिए बोलते हैं, जैसे किसी चीज़ के लिए एक्शन लेने के लिए, मतलब बस कर दो या फिर बस कर डालो, ज़्यादा मत सोचो, ऐसे बोलने के लिए। You should study round the clock, just do it. मतलब आपके सामने कोई ऐसा बंदा है जो एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहता है, तो उसको मोटिवेट करने के लिए आप ऐसा बोल रहे हो कि अगर तुम एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हो सच में, तो तुम्हें पूरे दिन पढ़ाई करनी चाहिए, पूरी रात भी पढ़ाई करनी चाहिए, बस कर डालो, परिणाम के बारे में मत सोचो, जो भी परिणाम आएगा वो आपके पक्ष में ही आएगा। It's been ages since, मतलब कुछ काम किए हुए बहुत ज़्यादा समय हो गया है या फिर बहुत ज़्यादा ज़माना हो गया है।
जैसे अगर मैं बोलूँ it's been ages since I watch TV, मतलब मुझे टीवी देखे हुए बहुत ज़्यादा समय हो गया है। या फिर ऐसे भी बोल सकते हो कि मुझे टीवी देखे हुए बहुत ज़्यादा ज़माना हो गया है। इसी फ्रेज़ को एक अलग सेंस में भी यूज़ कर सकते हो, it's been one year since I watch TV, मतलब मुझे टीवी देखे हुए एक साल हो गया है। It's been one year since I talk to her, मतलब उससे बात किए हुए मुझे एक साल हो गया है। गो टू द मैट एक ईडियम होती है, इसको आप इस सेंस में यूज़ कर सकते हो कि किसी की मदद करने के लिए चले जाना, किसी की लड़ाई में घुस जाना उसकी मदद करने के लिए, या फिर किसी की बहस में घुस जाना उसकी मदद करने के लिए। I can go to the mat for him because he helped me a lot in the past, मतलब मैं उसकी मदद करने के लिए उसकी लड़ाई में घुसने के लिए तैयार हूँ, या फिर मैं उसकी बहस में भी घुस सकता हूँ, उसकी मदद करने के लिए जा सकता हूँ, क्योंकि पास्ट में उसने मेरी बहुत ज़्यादा मदद की थी। वन थिंग इज़ श्योर, ये एक फ्रेज़ होती है, इसका मतलब होता है कि एक बात तो पक्की है। One thing is sure, I will never go to that hotel again, मतलब ये बात तो पक्की है कि मैं उस होटल में दोबारा कभी नहीं जाऊंगा या फिर दोबारा नहीं जाऊंगा। One thing is sure, nobody can separate us, मतलब ये बात तो पक्की है कि हमें कोई भी अलग नहीं कर सकता या फिर कोई भी पृथक नहीं कर सकता। पीस ऑफ केक एक फ्रेज़ होती है, इसका मतलब होता है कि कुछ करने के लिए बहुत ज़्यादा आसान होना, मतलब वो करने में बहुत ज़्यादा आसान है। For example, to make that girl understand is not a piece of cake, मतलब उस लड़की को समझाना बहुत ज़्यादा आसान नहीं है। फॉर द टाइम बीइंग एक फ्रेज़ होती है, इसका मतलब होता है फ़िलहाल के लिए या फिर अभी इसी समय के लिए। For example, for the time being I am staying with my friend, मतलब फ़िलहाल इसी समय के लिए मैं अपने दोस्त के साथ रह रहा हूँ। एक और एग्जांपल है, I am teaching for the time, मतलब अभी फ़िलहाल मैं पढ़ा रहा हूँ या फिर अभी इसी समय के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ। वाइट लाई एक नाउन है, इसका मतलब होता है सफ़ेद झूठ, या फिर ऐसा झूठ बोल सकते हो जो किसी की खुशी के लिए बोला जाता है, मतलब उस झूठ से कोई हर्ट नहीं होगा, किसी को आप हर्ट नहीं करना चाहते तब ऐसा झूठ बोलोगे, मतलब छोटा सा या फिर मामूली सा झूठ बोल सकते हो। When my sister cooked food for the first time, I said the food is absolutely delicious, मतलब जब मेरी बहन ने पहली बार खाना बनाया तो उस टाइम पर मैंने कहा कि खाना वाकई में काफ़ी अच्छा है या फिर बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। नेवर से डाई एक फ्रेज़ होती है, इसको आप इस सेंस में यूज़ कर सकते हो किसी को मोटिवेट करने के लिए, किसी को एंकरेज करने के लिए, कुछ करने के लिए कि अपनी हिम्मत मत हारो। या फिर जैसे कुछ एग्जांपल्स हैं आपके सामने, we have hopes with you, never say die, मतलब हमारी उम्मीदें सारी तुम पर हैं, अपनी हिम्मत मत हारो या फिर जुटे रहो, ऐसे बोल सकते हो। टाइम फ्लाइज एक फ्रेज़ होती है, इसको आप इस सेंस में बोल सकते हो कि जो टाइम होता है बहुत जल्दी गुजरता है।
जैसे एग्जांपल है don't waste your time sitting here idle, time flies. मतलब किसी को आप ये बताने के लिए या फिर किसी को मैनर बताने के लिए कि यहाँ पर खाली मत बैठे रहो, समय जो गुजरता है वो बहुत जल्दी गुजरता है, समय वापस नहीं आने वाला, किसी को समय की कीमत बताने के लिए यूज़ कर सकते हो। So that's it guys for this video. I hope आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा होगा। आपने अगर इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में थ्री टू वन टाइप करके मेरे को कमेंट करके बताना, इससे मुझे पता चल जाएगा कि वीडियो को लास्ट तक आपने देखा है। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching this video. I will catch on the next video. Take care.